नमस्कार, मैं भी कृष्णा Gharelu Nuskhe Maa Ke चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे चेहरे की स्किन की। सर्दियों में क्या होता है कि चेहरे की स्किन अक्सर काली पड़ जाती है या धूप कभी ज़्यादा धूप में बैठने के कारण ख़राब हो जाती है या सर्दी की सर्द हवाओं के कारण स्किन ख़राब हो जाती है, रूखी हो जाती है, कहीं कहीं से ओड इवन स्किन हो जाती है। तो उसको नॉर्मल कैसे करें और हमारा चेहरा कैसे खिले, कैसे दमदमाए इन सर्दियों में। तो आज की video में एक ज़बरदस्त नुस्खा लेकर मैं आपके बीच में, तो चलिए झटपट video प्रारंभ कर लेते हैं। या उससे पहले चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज हम बात कर रहे हैं कि चेहरे की स्किन को हम कैसे सुंदर बनाएं। और इवन चेहरा हो गया है, स्किन कहीं से काली हो गई है, कहीं से साफ रह गई है, वो सूख गई है और आप अपने चेहरे को साफ नहीं कर पा रहे हैं। बहुत सारे प्रोडक्ट आपने यूज़ किए, लेकिन घर की चीज़ें जो होती हैं, जो घर के प्रोडक्ट हम लोग यूज़ करते हैं, वो हार्मफुल भी नहीं होते, उसमें केमिकल भी नहीं होता और उसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलता है। तो आज एक ऐसा ही एक बहुत ज़बरदस्त पैक लेकर मैं आपके बीच में, तो हम बात कर रहे हैं चेहरे की और इवन स्किन को क्लियर करने के लिए, काली स्किन को साफ करने के लिए। आप कुछ क्वांटिटी में, क्योंकि आपको सप्ताह में तीन दिन तो अप्लाई करना ही करना है, तो जैसे सपोज आपने एक टेबल स्पून मैदा ली और एक ही टेबल स्पून आपने चावल का आटा लिया, उसको आप मिक्स करके रख लीजिए एक बार बना के। जब भी आपको Facepack लगाना हो तो उसमें से एक चम्मच लीजिए, एक टीस्पून लीजिए और उसमें थोड़ा सा टमाटर का रस और थोड़ी सी दही डालिए और उसका अच्छा खासा पेस्ट बना लीजिए। अपने चेहरे को क्लीन करने के बाद आप उस पेस्ट को अपने चेहरे पर अप्लाई कीजिए और हल्का सा हाथ में पानी लेकर या हल्के से हाथ में दही लेकर या हल्का सा हाथ में टमाटर का रस लेकर आप उस पर हल्के हाथ से मसाज कीजिए अपने चेहरे पर जो आपने पेस्ट लगाया है उसका हल्के हाथ से मसाज, क्योंकि चावल का आटा भी है उसमें, तो इसलिए बिल्कुल हल्के हाथ से आपको मसाज करना है, जिससे कि वो स्किन को, स्किन को साफ तो करे, स्किन पर स्क्रब का काम तो करे, लेकिन स्किन को डैमेज ना करे। तो उसके बाद ये करने के बाद जब वो हल्का हल्का सूखने लगे तो उसके बाद नॉर्मल वाटर से आप उसको धो, इसको बिल्कुल टाइट नहीं सुखाना कि बिल्कुल जो टाइट सूखने का आप वेट नहीं, आपको नहीं करना। हल्का हल्का मसाज करने के बाद आपको उसको नॉर्मल वाटर से धो देना है। उसके बाद जो भी आप मॉइस्चराइज़र लगाते हो या कोई कोल्ड क्रीम लगाते हो या घर का बनाई हुई चीज़ जो मैंने बताया कि ग्लिसरीन नींबू है या आपको ऑलिव ऑयल है या तो आपको बादाम का तेल लगाना है, जो भी कुछ आप अपनी स्किन पे अप्लाई करना चाहते हैं रात में वो लगा कर सो जाइए। सुबह उठ के आप अपनी स्किन को स्वयं देखेंगे शीशे में कि मेरे चेहरे में कितना बदलाव आया और आया है और आना प्रारंभ हो गया है, आ ही जाएगा। रात में करें तो बहुत अच्छा। पता है क्या होता है, रात में जब हम सोते हैं तो हमारी स्किन में, हम कहते हैं ना कि सारा मेकअप हटा के सोना चाहिए, तो स्किन को सांस लेने के लिए जगह मिलती है। रात में कोई हमें बाहर की हवा नहीं लगती। तो अगर आप रात में इस चीज़ को करके और फिर उसको अच्छे से चेहरे पर मॉइस्चर उसको दे के और उसके बाद आप सोते हैं तो आपको नींद बहुत अच्छी आएगी।
और उसके बाद जब आप सुबह उठेंगे और शीशा देखेंगे तो आप कहेंगे वाह, वास्तव में कमाल हो गया। और ये कमाल होता ही रहेगा। सप्ताह में तीन दिन आप इस कार्य को कर लिए, अगर बाहर आप जाते हैं तो तो आपके लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। और एक ज़बरदस्त नुस्खा है ये, एक बार करके देखिएगा। कोई भी कर सकता है, बच्चे हैं, बड़े हैं, टीनेजर्स हैं, गर्ल्स हैं, कोई भी करे इसको। और यहाँ तक कि बॉयज़ भी अगर चाहते हैं कि उनका भी चेहरा कहीं कहीं से ख़राब हो गया है और साफ़ करना चाहते हैं तो वो अपना सब बचा बचा के और वो भी इस चीज़ को कर सकते हैं। फोरहेड पर भी कर सकते हैं, जहाँ चाहे वहाँ पर इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ नुस्खा आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। मिलती हूँ एक ज़बरदस्त नुस्खे के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और इसी तरह के तमाम नुस्खों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.